Hello everyone, welcome to Prakriti classes. I hope you are doing well. तो फ्रेंड्स, आज की इस क्लास में हम EVs के जो थर्टी MCQs हैं उन्हें हम आज की क्लास में सॉल्व करेंगे, जो कि आपका cgtet 2022 में पूछे गए क्वेश्चन से संबंधित है। ये आपके प्राइमरी लेवल के लिए होता है, जो कि आपका EVS मतलब कि जिसे आप paryavaran adhyayan कहते हैं, ये आपका पूछा जाता है सिर्फ प्राइमरी लेवल के लिए। तो जो भी प्राइमरी लेवल की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये वीडियो काफ़ी यूज़फुल होने वाली है और साथ ही साथ जो शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आप सभी को पता होगा कि जो आपका cgtet होता है और आपका शिक्षक भर्ती, इन दोनों का सिलेबस पूरे तरीके से सेम होता है। सिर्फ अगर आप शिक्षक भर्ती में कंप्यूटर और जो छत्तीसगढ़ होता है उसे अगर छोड़ दें तो, तो एक साथ आप दोनों की तैयारी अच्छे से कर सकते हैं। तो हम सभी जो ओल्ड क्वेश्चंस पेपर हैं, मतलब कि जो cgtet में आए हुए क्वेश्चन पेपर हैं, हम एक एक करके सॉल्व करते हुए जा रहे हैं। तो इसके पहले हमने हिंदी और सीडीपी की क्लासेस भी ली हैं, तो जिन्होंने भी वो सभी लेक्चर्स नहीं देखे हैं वो जाकर देख सकते हैं। सभी की प्लेलिस्ट यहाँ पर बनी हुई है और एक एक करके सभी सब्जेक्ट्स की टॉपिक वाइज क्लासेस भी हो रही हैं, तो सभी की प्लेलिस्ट बनी हुई जाकर आप देख सकते हैं। तो आज हम पढ़ेंगे EVs के बारे में, जो कि आपका पूछा गया था cgtet 2022 में, जो 30 क्वेश्चंस थे उन्हें हम आज की क्लास में कवर करते हुए चलेंगे। तो जो भी नए हो वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ आपको बिल्कुल फ्री क्लासेस प्रोवाइड की जा रही हैं और साथ ही साथ आप हमारे telegram channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं। अगर वहाँ 500 मेंबर भी ऐड हो गए तो सभी पीडीएफ वहाँ पर आपको प्रोवाइड कर दी जाएंगी। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे telegram channel को भी ज्वाइन कर लीजिए। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करते हुए चलेंगे और कॉमेंट करके ज़रूर बताएंगे कि आपके 30 में से कितने क्वेश्चन सही हुए और आपको क्लास कैसी लग रही। तो चलिए आज की क्लास हम स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन आप देख सकते हैं जो आपका paryavaran adhyayan है, एनवायरनमेंट का जो क्वेश्चन है, आप इसमें सबसे पहला क्वेश्चन देख सकते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन इसमें दिया गया है, मच्छरों के द्वारा फैलने से होने वाले रोग कौन-कौन से हैं? टाइफाइड, क्षय रोग, हैजा, छोटी माता, खसरा, polio, beri beri, rickets, pellagra या फिर malaria, dengue, chikungunya. Disease spread caused by mosquitoes are typhoid, tuberculosis, cholera, chicken pox, measles, polio, beri beri, rickets, pellagra या फिर मलेरिया, डेंगू और चिकनगुनिया। जो आपका मच्छरों के द्वारा फैलने वाला रोग है वो आपका हो जाएगा मलेरिया, डेंगू और चिकनगुनिया। ऑप्शन नंबर डी इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। मच्छरों के फैलने से आपका टाइफाइड, क्षय रोग, हैजा नहीं होता है, छोटी माता खसरा, पोलियो भी नहीं होता, बेरी बेरी, रिकेट्स और पेलेग्रा भी नहीं होता। जो मच्छरों के द्वारा फैलने से होने वाले रोग होते हैं वो आपके होते हैं मलेरिया, डेंगू और चिकनगुनिया। इस प्रकार से इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। जो हमारा दूसरा क्वेश्चन है वो आप देख सकते हैं, प्राथमिक स्तर पर मानचित्रांकन सिखाने से किस कौशल का सबसे अधिक विकास होता है? गणना करना, रेखा चित्र बनाना, मापन करना, स्थान, दूरी और दिशाओं को समझने की क्षमता। Which skill is most developed by teaching mapping at the primary level? To calculate, to drawing, to measure, ability to understand location, distance and direction. तो इस प्रकार के क्वेश्चन को जो सॉल्व करने से आपको पता चल जाएगा कि आपके एग्जाम में किस पैटर्न से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इसीलिए ये सभी जो सॉल्व पेपर है वो आपको यहाँ पर कराई जा रही हैं। तो इससे आपको पैटर्न के बारे में पता चलेगा और आपको किस टॉपिक को ज़्यादा पढ़ना है ये आपको पता चलेगा। इसीलिए ये सभी जो ओल्ड क्वेश्चन पेपर हैं वो आपको यहाँ पर सॉल्व कराए जा रहे हैं। तो लास्ट तक आप ज़रूर बने रहे और आप भी साथ ही साथ इन सभी क्वेश्चंस को सॉल्व करते हुए चलेंगे और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए। जो सही हो जाएगा वो हो जाएगा आपका स्थान, दूरी और दिशाओं को समझने की क्षमता। जो ability to understand location, distance and direction होते हैं वो प्राथमिक स्तर पर मानचित्र सिखाने के लिए सबसे अच्छे कौशल को सबसे अधिक ज़्यादा विकास जो करेगा वो हो जाएगा आपका स्थान, दूरी और दिशाओं की को समझने की जो क्षमता होती है वो प्राथमिक स्तर पर मानचित्र सिखाने के लिए सबसे ज़्यादा बेहतर तरीका हो जाएगा। इस प्रकार से इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, स्थान, दूरी और दिशाओं को समझने की क्षमता। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, नीचे दिए गए कथन के संबंध में सही विकल्प का चुनाव करें। कक्षा में बच्चों द्वारा की गई गलतियां ये सीखने में बाधा उत्पन्न करती हैं, ये बच्चों को समस्या का समाधान करने में सहायता करती है, ये बच्चों को कमज़ोर और प्रतिभाशाली वर्गों में बांटने का आधार है, यह सीखने में कमजोरी की परिचायक है। Choose the correct option with respect to a statement given below. Mistake made by children in class. It hinders the learning process. It helps the children to solve problems. Provide a basis for classifying children into weak and gifted categories. This is a sign of weakness in learning. जब हमने NCF 2000 पढ़ा था, जो कल या परसों की वीडियो में मैंने बताया था कि NCF 2005 में जो बच्चों की त्रुटियां होती हैं उन्हें हमें हमेशा पॉजिटिव वे में लेना है, ना कि नेगेटिव वे में। तो, तो उसी पर आधारित ये क्वेश्चन पूछा गया। जिन्होंने भी NCF 2005 की वो क्लास नहीं देखी वो जाकर देख लीजिएगा, क्योंकि उसमें से ये आपका जो क्वेश्चन है वो पूछा गया है। तो जो कक्षा में बच्चों द्वारा की गई गलतियां होती हैं तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा, तो कक्षा में बच्चों द्वारा की गई गलतियां ये सीखने में बाधा उत्पन्न करती है, ये हमेशा गलत हो जाएगा। ये बच्चों को समस्या का समाधान करने में सहायता करती है, तो ये ऑप्शन इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। ये बच्चों को कमज़ोर और प्रतिभाशाली वर्गों में बांटने का आधार देती है, ये भी गलत है। और यह सीखने में कमजोरी की परिचायक है, ये भी इसमें गलत हो जाएगा। तो जो ऑप्शन नंबर बी है वो इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। जो बच्चों की गलतियां होती हैं वो उन्हें किसी भी समस्या का समाधान करने में सहायता प्रदान करती है। It helps the children to solve problems. इस प्रकार से इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, शिक्षक आकलन के किस उपकरण के अंतर्गत बच्चे की सीखने में प्रगति की जानकारी एकत्रित कर उसका रिकॉर्ड रखते हैं? जांच सूची, पोर्टफोलियो, क्रम निर्धारण पैमाना, उपाख्यानात्मक अभिलेख। Which under which assessment tool do teachers collect and record information about the child's learning progress? Checklist, portfolio, rating scale, anecdotal record. तो जो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका पोर्टफोलियो। पोर्टफोलियो एक फाइल होती है, उसमें जो बच्चों की सभी प्रकार की जानकारी एकत्रित की जाती है। उसमें हम सभी जो बच्चे होते हैं, हर एक फाइल में हर एक बच्चे की जो भी गतिविधियां उनके द्वारा की गई होती हैं उन सभी का रिकॉर्ड उस पोर्टफोलियो फाइल में रखा जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा पोर्टफोलियो। इन सभी के बारे में भी हम एक लेक्चर अलग से रखेंगे, तो इससे आपको पता चल रहा है कि आपको कौन से टॉपिक्स को पढ़ने हैं और कौन से नहीं पढ़ने हैं, इसीलिए ये सभी सॉल्व पेपर आपको यहाँ पर कराए जा रहे हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा किसी भी प्रकार की जानकारी को एकत्रित रखने के लिए उसका जो रिकॉर्ड हम रखते हैं उसे हम पोर्टफोलियो कहते हैं। इस प्रकार से इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव, जो आपका EVs होता है उसमें आपके आधे पोर्शन में पेडागॉजी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और आधे में आपके कंटेंट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इन सभी का मिला जुला क्वेश्चन ही इसमें पूछा गया। तो आप देख सकते हैं ये आपका है कंटेंट बेस्ड क्वेश्चन। इसमें दिया गया है कि एक पारिस्थितिक तंत्र के अपघटक कार्बनिक पदार्थों को अकार्बनिक पदार्थों में बदलते हैं, अकार्बनिक पदार्थों को जटिल रूपों में बदलते हैं, अकार्बनिक पदार्थों को कार्बनिक पदार्थों में बदलते हैं या फिर कार्बनिक पदार्थों को सरल रूपों में नहीं बदलते। The decomposer in an ecosystem convert organic material to inorganic material, convert inorganic material to complex forms, convert inorganic material into organic material, don't break down organic compound into simpler form. तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। जो एक पारिस्थितिक तंत्र के अपघटक होते हैं वो कार्बनिक पदार्थों को अकार्बनिक पदार्थों में बदलते हैं। Convert organic material to inorganic material, ये इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, पृथ्वी अपने अक्ष पर एक घूर्णन करीब खाली स्थान में पूर्ण करती है, तीन सौ पैंसठ दिन, चौबीस घंटे, एक महीना या अड़तालीस घंटे। The earth takes about blank to complete one rotation around its axis, three sixty five days, twenty four hours, one month या फिर फोर्टी एट आवर्स। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि जो पृथ्वी है वो अपने अक्ष पर एक घूर्णन करीब चौबीस घंटे में पूर्ण करती है। इसे इसी से जो है हमारा रात और दिन होता है। तो 24 घंटे में जो पृथ्वी होती है अपने अक्ष पर एक घूर्णन करीब 24 घंटे में पूर्ण करती है। इस प्रकार से इसका आंसर हो जाएगा 24 आवर्स, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल इसमें सही हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, गीता रमन की पत्नी है, देव गीता का इकलौता भाई है। यदि रितु गीता की पुत्री है तो देव का रितु से क्या रिश्ता है? ये आपके ब्लड रिलेशन से क्वेश्चन पूछा गया है। इसमें ऑप्शंस दिए गए हैं पिता, मामा, चाचा या दादा। क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना पड़ता है। तो आप देख सकते हैं जैसे ये गीता है वो रमन की पत्नी है, गीता जो है वो रमन की पत्नी है। अब जो देव है वो गीता का इकलौता भाई है, जो देव है वो गीता का इकलौता भाई है। और यदि रितु, रितु जो है वो गीता की पुत्री है, जो गीता है उसकी पुत्री जो है रितु है, तो जो देव है और जो रितु है उन दोनों का संबंध क्या होगा? तो आप देख सकते हैं गीता का जो भाई है वो देव है और गीता की पुत्री रितु है। तो जो रितु और देव का जो संबंध होगा वो होगा मामा और भांजी का। इस प्रकार से इसमें पूछा गया है देव का रितु से क्या रिश्ता है, वो हो जाएगा मामा। तो ऑप्शन नंबर बी इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। इस प्रकार के क्वेश्चन को आपको इस तरीके से सॉल्व करना पड़ता है। तो इसका आंसर हो जाएगा मामा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इनमें से कौन सा paryavaran adhyayan में रचनात्मक आकलन है? पाठ में दिए गए प्रश्नों को बच्चों से हल करवाना, आपको रचनात्मक आकलन कौन सा है इसके बारे में पूछा गया है। तो पाठ में दी गई नवीन शब्दावली की व्याख्या करना, बच्चों को पाठ में दिए गए चित्र बनाने को कहना या बच्चों से क्रियाकलाप करवाना और अवलोकनों को दर्ज करना, ये आपके पेडागॉजिकल क्वेश्चन से संबंधित क्वेश्चन है। नेक्स्ट इसमें आप देख सकते हैं, इंग्लिश में भी आप देख सकते हैं, which one of the following is a formative assessment in the environmental studies. Asking children to solve the questions given in the lesson, explain the new terms given in the lesson, asking children to draw the picture given in the lesson, get the children to do the activity and record the observation. तो जो रचनात्मक आकलन होता है उसमें जो बच्चे खुद से किसी क्रियाकलाप को करते हैं, खुद से जो लर्निंग बाय डूइंग के माध्यम से सीखते हैं, तो वही इसमें रचनात्मकता के अंतर्गत आता है। जो फॉर्मेटिव असेसमेंट आपका होता है उसके अंतर्गत यही सभी चीज़ें आती हैं। तो आप ऑप्शन देखकर इसमें सही आंसर पता लगा सकते हैं। पाठ में दिए गए प्रश्नों को बच्चों से हल करवाना, ये इसमें सही नहीं होगा। पाठ में दी गई नवीन शब्दावलियों की व्याख्या करना, व्याख्या करने जैसी शब्द जो होती है वो हमेशा नेगेटिव होती है। बच्चों को पाठ में दिए गए चित्र बनाने को कहना, ये भी उतना अप्रोप्रिएट नहीं है, लेकिन जो बच्चों से आप क्रियाकलाप करवाएंगे और उन अवलोकनों को दर्ज करना, ये इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। जो रचनात्मक आकलन के अंतर्गत आएगा वो ऑप्शन नंबर डी आएगा। तो इस प्रकार से इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, इनमें से कौन सा प्राकृतिक और सामाजिक अंतःक्रिया का उदाहरण नहीं है? पेड़ों को काटना, बांध का निर्माण, नवीन विद्यालय प्रारंभ करना या खुदाई। Which of the following is not an example of natural and social interaction? Cutting down trees, construction of dam, opening a new school या फिर माइनिंग। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका खुदाई। जो इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका खुदाई, क्योंकि जो प्राकृतिक और सामाजिक अंतःक्रिया का उदाहरण नहीं है। ये जो सभी हैं आप देख सकते हैं, पेड़ों को काटना ये आपके प्राकृतिक के अंतर्गत आएगा, बांध का निर्माण भी आपके प्राकृतिक और सामाजिक के अंतर्गत आएगा और नवीन विद्यालय का प्रारंभ करना ये आपके सामाजिक अंतःक्रिया के अंतर्गत आएगा। लेकिन जो खुदाई है इसका जो है प्राकृतिक और सामाजिक अंतःक्रिया से कोई भी लेना देना नहीं है, तो इस प्रकार से जो माइनिंग है वो इसमें बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, इसमें आप देख सकते हैं एक व्यक्ति के मसूड़ों से खून निकलता है, उसे थकान महसूस होती है, यह किस रोग का लक्षण है? स्कर्वी, बेरी बेरी, रतौंधी या रिकेट सूखा रोग। Blood comes out of a person's gums, he feel tired, which disease can he have? Scurvy, beri beri, night blindness या फिर रिकेट्स। तो इसका सही आंसर हो जाएगा स्कर्वी रोग। जो व्यक्ति के मसूड़ों से खून निकलता है और उसे थकान महसूस होती है, उससे जो रोग होता है वो हो जाएगा स्कर्वी। और जो आपका स्कर्वी होता है वो विटामिन सी की कमी से होने वाला रोग होता है। इस प्रकार से ये भी पॉइंट्स आप इसमें याद रखेंगे। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, इसमें आप देख सकते हैं निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी रुके हुए पानी से हो सकती है? पोलियो, रेबीज, मलेरिया या क्षय रोग। Which one of the following disease may be caused by stagnant water? Polio, rabies, malaria या ट्यूबरकुलोसिस। जो रुके हुए पानी से जो रोग होता है उसमें अक्सर जो होते हैं मच्छर पनपते हैं, तो जो मच्छर से पनपने वाले रोग हैं वो आपका हो जाएगा मलेरिया। इस प्रकार से आप इसका सही आंसर लगाएंगे मलेरिया। मलेरिया इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, paryavaran adhyayan में कहानियों को एक शिक्षण शास्त्र की तरह उपयोग किया जाता है, इस संबंध में कौन सा कथन सही है? बच्चों में कल्पना शक्ति का विकास होता है, बच्चों की एकाग्रता बढ़ती है, बच्चों को इतिहास का ज्ञान होता है और बच्चे कक्षा में सक्रिय नहीं रहते। जो शिक्षण शास्त्र होता है उसमें जो कहानियाँ होती है उसे हम किस तरह से उपयोग करते हैं उसके बारे में आपसे पूछा गया है। Stories are used as pedagogy in environmental studies. Which statement is correct in the regard? Imagination power is developed in children, increase concentration in children, children have knowledge of history, children are not active in class. तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो बच्चों में कल्पना शक्ति का विकास भी होता है, जो कहानियाँ होती हैं उसके माध्यम से बच्चों में कल्पना शक्ति का विकास भी होता है, बच्चों की एकाग्रता भी बढ़ती है और बच्चों को इतिहास का ज्ञान भी होता है। लेकिन जो बच्चे कक्षा में सक्रिय नहीं होते, ये इसमें बिल्कुल गलत हो जाएगा। तो आपसे कौन सा सही है ये पूछा गया है, तो आप देख सकते हैं ऑप्शन में A B C, A B C इसमें सही हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बी इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आप देख सकते हैं एन सी एफ 2005 से डायरेक्ट आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया, इसीलिए हमने जो है एन सी एफ 2005 की थ्योरी जो है अच्छे से करा दी है। तो जिन्होंने भी वो वीडियो नहीं देखी वो जाकर देख लीजिए। आप देख सकते हैं कि आपके एग्जाम में किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हम उन्हीं टॉपिक्स को यहाँ पर पढ़ाएंगे जिससे आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अननेसेसरी किसी भी टॉपिक को हम नहीं पढ़ाएंगे। तो जितने भी टॉपिक्स आपके अभी तक कवर हुए हैं हमारे क्लासेस की ओर से, तो वो सभी आप देख सकते हैं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर्स यहाँ पर कंप्लीट हुए हैं। तो जिन्होंने भी वो सभी लेक्चर्स नहीं देखे हैं वो जाकर देख लीजिए। तो आप देख सकते हैं क्वेश्चन में पूछा गया है कि एन सी एफ 2005 ने पर्यावरण अध्ययन के लिए निम्नलिखित में से किसकी अनुशंसा नहीं की है। पर्यावरण के प्रति बच्चों की जिज्ञासा को पोषण मिलना चाहिए, नहीं की है, यह आपसे पूछा गया, नेगेटिव क्वेश्चन है। बच्चों के भाषाई कौशल का विकास होना चाहिए, स्वास्थ्य विषय पर्यावरण अध्ययन में शामिल होना चाहिए, या फिर कक्षा में शिक्षक के द्वारा बच्चों को परिवेश की जानकारी देनी चाहिए। Which of the following is not recommend for environmental studies in N C F 2005? Children's curiosity about the environment should be nurtured. Children's language skill should be developed. Health subject must be included in environmental studies. In classroom, teacher should give information about the environmental to the children. तो ऑप्शन आप देख सकते हैं किसकी अनुशंसा नहीं की गई। तो पर्यावरण के प्रति बच्चों की जिज्ञासा को पोषण मिलना चाहिए, ये तो बिल्कुल इसमें सही है। बच्चों के भाषाई कौशलों का विकास होना चाहिए, ये भी बिल्कुल सही है। स्वास्थ्य विषय पर्यावरण अध्ययन में शामिल होने चाहिए, ये भी बिल्कुल सही है। लेकिन जो कक्षा में शिक्षक के द्वारा बच्चों को परिवेश की जानकारी देनी चाहिए, ये उतना अप्रोप्रिएट नहीं है, इसीलिए ये आंसर इसमें गलत हो जाएगा, क्योंकि हमसे नेगेटिव क्वेश्चन पूछा गया था, तो नेगेटिव ऑप्शन इसमें बिल्कुल यही हो जाएगा। तो इस प्रकार से ऑप्शन नंबर डी इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, आप देख सकते हैं पर्यावरण अध्ययन की कक्षा का प्रारंभ कुछ प्रश्नों से किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन प्रश्न पूछने का सही परिप्रेक्ष्य नहीं है? बच्चों के पूर्व ज्ञान का पता लगाया जा सकता है, बच्चों को आलोचनात्मक चिंतन करने का अवसर मिलता है, प्रश्न बच्चों में जिज्ञासा जगाते हैं, बच्चों का चिंतन प्रकरण तक सीमित किया जा सकता है। Environmental studies class begins with a few questions. Which of the following statement is not correct in context to ask the question? जो आप पर्यावरण अध्ययन की कक्षा प्रारंभ करने से पहले बच्चों से कुछ क्वेश्चंस पूछते हैं, उस क्वेश्चन को पूछने का सही परिप्रेक्ष्य नहीं है, आपसे ये पूछा गया है। The prior knowledge of the child can be traced.
Children get opportunities for critical thinking. The questions arouse curiosity in children. The thinking of the children can be restricted to the topic. तो जो इसका सही आंसर हो जाएगा वो आप देख सकते हैं, जो नहीं है ये आपसे पूछा गया, तो बच्चे के पूर्व ज्ञान का पता लगाया जा सकता है, ये बिल्कुल सही हो जाएगा। बच्चों को आलोचनात्मक चिंतन मतलब कि क्रिटिकल थिंकिंग करने का अवसर मिलता है, ये भी बिल्कुल सही है। प्रश्न बच्चों में जिज्ञासा जगाते हैं, ये भी बिल्कुल सही। लेकिन जो ऑप्शन नंबर डी है उसे आप देख सकते हैं कि बच्चों का चिंतन प्रकरण तक सीमित किया जाता है। जो सीमित करना है, इस प्रकार के जो शब्द होते हैं वो हमेशा नेगेटिव होते हैं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, paryavaran adhyayan की कक्षा में बच्चों से खुले प्रश्न पूछने का मुख्य उद्देश्य क्या है? बच्चों में अभिसारी चिंतन का विकास करना, बच्चों में अपसारी चिंतन का विकास करना, बच्चों में सुनने के कौशल विकास करना या बच्चों में बोलने के कौशल विकास करना। The main objective of asking open ended questions in environmental studies class is to develop convergent thinking in children, to develop divergent thinking in children, to develop listening skill in children, to develop speaking skills in children. तो जो ओपन एंडेड क्वेश्चन जो paryavaran adhyayan की कक्षा में पूछे जाते हैं बच्चों से, उसका जो मुख्य उद्देश्य होगा, ऑप्शन आप देख सकते हैं, बच्चों में अभिसारी चिंतन का विकास करना। जो कन्वर्जेंट थिंकिंग होते हैं उसके लिए सिर्फ उस प्रकार के जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसमें सिर्फ एक ही आंसर उसका होता है, तो ये ऑप्शन इसमें नहीं होगा। बच्चों में सुनने के कौशल का विकास करना, ये भी इतना अप्रोप्रिएट नहीं है, और बच्चों में बोलने के कौशल का विकास करना ये भी नहीं होगा। तो जो बच्चों में अपसारी चिंतन का विकास होता है, जो डाइवर्जेंट थिंकिंग होता है, डाइवर्जेंट थिंकिंग में एक से अनेक, जो एक क्वेश्चन आप पूछेंगे उसके अनेक प्रकार के आंसर आपको मिल सकते हैं। तो इस प्रकार से जो अपसारी चिंतन है वो इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, इनमें से कौन सा कथन कक्षा में आयोजित गतिविधि के संबंध में गलत है? ये आपसे पूछा गया है। गतिविधि समूह में ही की जाती है, गतिविधि उत्सुकता जगाती है, गतिविधि में शिक्षक की भागीदारी न्यूनतम होनी चाहिए, गतिविधि में चुनौती का तत्व मौजूद होना चाहिए। Which of the following statement regarding the activity conduct in the classroom in is incorrect? Activity can be done in group only. Activity arouse curiosity. The teacher's involvement in the activity should be minimal. There must be an element of challenge in the activity. जो इसमें गलत है ये आपसे पूछा गया है, तो गतिविधि समूह में ही की जाती है। तो जो गतिविधि होती है, कोई भी एक्टिविटी सिर्फ समूह में ही की जाती है, यही इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि समूह में ही नहीं की जाती, अलग-अलग प्रकार से भी कई प्रकार की गतिविधियां की जाती है। गतिविधि उत्सुकता जगाती है, ये बिल्कुल सही हो जाएगा। गतिविधि में शिक्षक की भागीदारी न्यूनतम होनी चाहिए, जो गतिविधि होती है उसमें शिक्षक की भागीदारी न्यूनतम होनी चाहिए, ये बात बिल्कुल सही है क्योंकि उसमें ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इन्वॉल्व होने चाहिए। गतिविधि जो होती है उसमें शिक्षक की भागीदारी होनी चाहिए, लेकिन वो न्यूनतम रूप से होनी चाहिए, तो ये भी बिल्कुल सही है। और गतिविधि में चुनौती का तत्व मौजूद होना चाहिए, तो ये सभी ऑप्शन इसमें सही हो जाएंगे। हमसे गलत पूछा गया तो गलत सिर्फ यही हो जाएगा कि गतिविधि सिर्फ समूह में ही की जाती, ओनली जैसे शब्द जो होते हैं वो हमेशा आपके नेगेटिव होते हैं। इस प्रकार से इसका आंसर जाएगा option number A. Next question है हमारा, रीमा आज paryavaran adhyayan की कक्षा में जड़ विषय पर चर्चा करेगी, वह इनमें से किस समूह की वस्तुएं कक्षा में लेकर आएंगी। अब जड़ के बारे में उसे पढ़ाना है तो वो किस प्रकार के वस्तुओं को कक्षा में लेकर आएगी ये आपको बताना है। चुकंदर आलू अदरक, गाजर हल्दी अदरक, शकरकंद मूली अद मूली और हल्दी, गाजर चुकंदर मूली। Reema will discuss the root topics in the class environmental studies. Which of this group of object of object will she take to her class? Beetroot, potato, ginger, carrot, turmeric, ginger, sweet potato, radish, turmeric या फिर कैरेट बीटरूट रेडिश। तो जो जड़ से संबंधित जो जो वस्तुएं हो जाएंगी वो आपका हो जाएगा गाजर, चुकंदर और मूली। ये सभी जो हैं जड़ से संबंधित होते हैं, तो इन्हें ही रीमा अपने कक्षा में लेकर आएगी। ये आंसर इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, वन के पारिस्थितिक तंत्र में कवक को किस समूह में रखा गया है? पारिस्थितिक तंत्र जो आपका टॉपिक है वो आपके paryavaran adhyayan के लिए सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक है। आप इससे देख सकते हैं दो से तीन क्वेश्चन अभी तक पूछे जा चुके हैं। ऑप्शंस इसमें दिए गए हैं, जो कवक समूह है उसे आपके किस ग्रुप में रखा गया है? उत्पादक, उपभोक्ता, अपघटक या द्वितीयक उपभोक्ता। In which group in the fungus placed in the forest ecosystem? Producer, consumer, decomposer या फिर सेकेंडरी कंज्यूमर। तो जो कवक होते हैं वन के पारिस्थितिक तंत्र में कवक को किस समूह में रखा गया है? उसे रखा गया है अपघटक। जो डीकम्पोजर होते हैं उसमें आपके कवक को रखा गया है और इसमें कवक के साथ साथ आपके जीवाणु को भी रखा गया है। तो अगर कवक के स्थान पर आपसे जीवाणु भी पूछ दिया जाए तो वो भी आप याद रखेंगे कि कवक और जीवाणु को आपके अपघटक समूह में रखा जाता है। अपघटक जो होते हैं उसमें होते हैं आपके जो जीव होते हैं मृत कार्बनिक पदार्थ में अपना पोषण प्राप्त करते हैं, वही आपके अपघटन कहलाते हैं। जो भी मृत जो जीव होते हैं जो जीव होते हैं वो बेसिकली जो मृत कार्बनिक पदार्थ है उनसे अपना पोषण प्राप्त करते हैं। जो भी मृत कार्बनिक पदार्थ होते हैं उनसे जो जीव आपका पोषण प्राप्त करते हैं उसे ही कवक और जीवाणु कहते हैं। तो ये जो किस श्रेणी में आएंगे वो आपके आएंगे अपघटक की श्रेणी में। इस प्रकार से इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, इनमें से कौन सा समूह प्राथमिक उपभोक्ता है? अब सांप, गाय और खरगोश, हिरण और शेर या बकरी और लोमड़ी। Which of the following group is the primary consumer? Eagle and snake, cow and rabbit, deer and lion, goat and fox. तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका जो आपके प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं वो आपके हमेशा शाकाहारी उपभोक्ता होते हैं। और आप देख सकते हैं ऑप्शंस में जो शाकाहारी हैं वो गाय और खरगोश हैं, तो यही आंसर इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। सांप आपका, चील और सांप आपका प्राथमिक उपभोक्ता के अंतर्गत नहीं आएगा, शेर और हिरण भी नहीं आएगा, बकरी और लोमड़ी भी नहीं आएंगे। तो गाय जो और जो खरगोश है, काउ एंड रैबिट, ये आपके प्राथमिक उपभोक्ता के अंतर्गत आएंगे। और गाय और खरगोश के साथ साथ जो आपका बकरी और हिरण है वो भी आपके प्राथमिक उपभोग के अंतर्गत आएंगे, क्योंकि ये सभी जो है शाकाहारी उपभोक्ता हैं। जो शाकाहारी जीव हैं वो प्राथमिक उपभोक्ता के अंतर्गत आएंगे। यहाँ पर शेर दिया है इसीलिए ये उपभोक्ता प्राथमिक उपभोक्ता के अंतर्गत नहीं आएगा, लोमड़ी भी नहीं आएगा और चील और सांप भी नहीं आएगा। इस प्रकार से इसका आंसर जाएगा option number B. Next question है हमारा, इनमें से कौन सा विद्यार्थियों के उचित व्यवहार में वृद्धि करने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? ध्यान न देना, सख्ती करना, पुरस्कार या प्रशंसा। Which of the following is best suited to enhance the appropriate behaviour of the student? Ignorance, strictness, reward या प्राइज। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका प्रशंसा, इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। जो उचित व्यवहार में वृद्धि करने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है वो हो जाएगा आपका प्रशंसा। ध्यान न देना ये आपका नेगेटिव है, सख्ती करना ये भी नेगेटिव है और पुरस्कार देना ये भी आपका नेगेटिव है। तो इस प्रकार से जो पॉजिटिव आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, प्रशंसा। तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप कि आपको ये क्लास कैसी लग रही है और ज़्यादा से ज़्यादा आप इसे शेयर कीजिए, क्योंकि यहाँ जो है आपको बिल्कुल फ्री क्लासेस प्रोवाइड की जा रही हैं। ज़्यादा से ज़्यादा आप इसे शेयर कीजिए ताकि सभी को फ्री क्लासेस मिल सकें। और कमेंट करके ज़रूर बताएंगे कि आपको क्लास कैसी लग रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत में लड़के व लड़कियों के विवाह के लिए सबसे कम उम्र क्या है, ये आपको बताना है। अठारह वर्ष, इक्कीस वर्ष, इक्कीस वर्ष या अठारह वर्ष, अठारह वर्ष या अठारह वर्ष या फिर अठारह या सोलह वर्ष। What are the minimum age of age for marriage of boys and girls in India? तो इसमें जो उम्र है वो आपको बताना है। तो अठारह और अठारह वर्ष नहीं है, अठारह और सोलह भी नहीं है, तो अठारह, इक्कीस और इक्कीस अठारह, इसमें से आपको बताना है।
तो जो लड़के होते हैं उनके लिए जो उम्र निर्धारित किया गया है वो है आपका 21 वर्ष और लड़कियों के लिए 18 वर्ष निर्धारित किया गया है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी 21 और 18 वर्ष। इस प्रकार से इसका आंसर हो जाएगा option number B. Next question हम देखेंगे, paryavaran adhyayan की कक्षा में शिक्षिका ने अदरक को तना कहा क्योंकि इसका स्वाद तीखा होता है, इसमें पर्व और संधियां होती है, इसमें भोजन का संग्रह होता है, इसका रंग हरा नहीं है। In the class of environmental studies teacher called ginger a stem because its taste is pungent, it contains notes and antinodes, it stores food, its colour is not green. इसमें जो आप ऑप्शन एलिमिनेट भी कर सकते हैं, इसका स्वाद तीखा होता है ये इसमें नहीं होगा, इसका रंग हरा नहीं है ये भी इसमें नहीं होगा। तो बी और सी में से आप चूज करके बता सकते हैं कि इसका जो सही आंसर है वो कौन सा होगा। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा इसमें पर्व और पर्व संधियाँ होती हैं, इसीलिए जो अदरक होता है उसे तना कहा जाता है। इसमें पर्व और पर्व संधियाँ होती है इसीलिए, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा option number B. Next question है हमारा पेडागॉजी से संबंधित क्वेश्चन। प्राथमिक स्तर पर paryavaran adhyayan में परिवार महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है क्योंकि परिवार में समझदार व्यक्ति होते हैं, परि-, बच्चों में से परिवार का जुड़ाव होता है, यह वास्तविक स्थितियों में सीखने के अवसर उपलब्ध कराता है, परिवार और विद्यालय एक दूसरे से संबंधित होते हैं। The family plays an important role in environmental studies at primary level because it comprises wise people, family bond with children, it provides learning opportunity in real situation, family and school are related to each other. तो इसका जो सबसे सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा यह वास्तविक स्थितियों में सीखने के अवसर उपलब्ध कराता है। It provides learning opportunity in real situation. जो प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण पर अध्ययन में परिवार महत्वपूर्ण निभाता है क्योंकि यह वास्तविक स्थितियों में सीखने के अवसर उपलब्ध कराता है। इस प्रकार के जो ऑप्शन होते हैं वो बिल्कुल पॉजिटिव होते हैं और सही होते हैं। परिवार में समझदार व्यक्ति होते हैं ये बिल्कुल गलत हो जाएगा। बच्चों से परिवार का जुड़ाव होता है ये भी नहीं हो जाएगा। और परिवार और विद्यालय एक दूसरे से संबंधित होते हैं ये भी नहीं होता। इसलिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number C. Next question है हमारा, पर्यावरण की पाठ्य पुस्तक के संबंध में कौन से कथन सही है? पाठ्य पुस्तक में परिभाषाओं को शामिल किया जाए, बच्चों को खोज के अवसर दें, तथ्यात्मक जानकारी की अधिकता हो या आलोचनात्मक चिंतन को बढ़ावा देने वाले अभ्यास हो। Which statement about the environmental text book is correct? The definitions should be included in the textbook, provide children opportunity for explore, have more factual information, have exercise that promote critical thinking. इसमें से आपको कौन से कथन सही है ये आपको बताना है।
तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो आप देख सकते हैं कि जो पाठ्य पुस्तक में परिभाषाओं को शामिल किया जाना चाहिए, परिभाषाएं, व्याख्या, इस प्रकार के जो शब्द होते हैं वो नेगेटिव होते हैं। बच्चों को खोज के अवसर दें, ये इसमें सही हो जाएगा। और तथ्यात्मक जानकारी की अधिकता हो, ये भी उतना अप्रोप्रिएट नहीं है। और जो आलोचनात्मक चिंतन को बढ़ावा देने वाले अभ्यास हो, ये इसमें सही हो जाएगा। तो बी और डी इसमें सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपको ऑप्शन देखकर भी आंसर का पता लगाने की कोशिश करना हो चाहिए। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, प्राथमिक स्तर पर paryavaran adhyayan के अंतर्गत विज्ञान और सामाजिक विज्ञान को सम्मिलित किया गया है, इसका उद्देश्य है। आपने देखा होगा EVs जो आपका सब्जेक्ट है उसमें आपके साइंस भी होते हैं और आपका सोशल साइंस साइंस भी होता है। तो जो पर्यावरण में है इन सभी सब्जेक्ट को ऐड करने का मुख्य उद्देश्य क्या है, ये आपसे पूछा गया है। ऑप्शंस इसमें दिए गए हैं, विद्या विद्यार्थी को इस योग्य बनाना कि वह अपने पर्यावरण को समग्रता के साथ समझ सके, बस्ते के बोझ को कम करना, दोनों मिलते जुलते विषय हैं, या पढ़ाई के विषयों की संख्या कम करना। Science and social science have been included under environmental studies at primary level. Its purpose is to enable the student to understand his her environmental as a whole, to reduce the load of school bag. Both are similar subject, reduce the number of subjects to the studies. तो जो paryavaran adhyayan में सोशल साइंस और साइंस को शामिल किया गया है, इसका जो उद्देश्य होता है वो आपका हो जाएगा विद्यार्थी को इस योग्य बनाना कि वह अपने पर्यावरण को समग्रता के साथ समझ सके। तो ऑप्शन ए ही इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। बस्ते के बोझ को कम करना ये नहीं है, दोनों मिलते जुलते विषय हैं ये भी नहीं है, और पढ़ाई के विषय में संख्या को कम करना ये भी नहीं होगा। इसीलिए जो ऑप्शन नंबर ए है वो इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। दहेज प्रतिषेध अधिनियम कब लागू हुआ? When did the dowry prohibition act come into force? April 1965, मार्च 1966, जुलाई 1961 या फिर अप्रैल 1970। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, जुलाई 1961 को जो दहेज प्रतिषेध अधिनियम लागू हुआ वो आपका हो गया जुलाई 1961। और इसका जो डेट है वो भी आप याद रखेंगे, एक जुलाई को, एक जुलाई 1961 को ये पूरे भारतवर्ष में लागू कर दिया गया था। इस प्रकार से इसका आंसर आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इनमें से खाद्य श्रृंखला का सही क्रम कौन सा है? घास, लोमड़ी, खरगोश, घास, सांप, मेंढक, घास, खरगोश या शेर, या घास, लोमड़ी या हिरण।
Which of the following is a correct sequence of food chain? Grass, fox, rabbit, grass, snake, frog, grass, rabbit, lion या ग्रास, फॉक्स और डियर। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका घास, खरगोश और शेर। घास को खरगोश खाएगा, फिर खरगोश को शेर खाएगा। इस प्रकार से जो खाद्य श्रृंखला होती है वो चलती रहती है। तो इसमें से जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका option number C. Next question है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा कथन रचनावादी दृष्टिकोण के बारे में सही है? सीखना रट कर याद करने की प्रक्रिया है, सीखने में सामाजिक सहभागिता महत्वपूर्ण है, सीखना उद्दीपन और अनुक्रिया के द्वारा होता है, ज्ञान निर्माण के लिए दंड महत्वपूर्ण है। Which of the following statement are correct about the constructivist approach? Learning is the process of rote memorization. Social interaction is important in learning. Learning occurs through stimulus and response. Punishment is crucial for constructing knowledge. तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा, जो हमने रट कर याद करने की प्रक्रिया वो एन सी एफ 2005 में पढ़ी थी। तो जो रटना होता है, रोट लर्निंग होता है, वो आपका हमेशा नेगेटिव होता है। ये ऑप्शन इसमें गलत हो जाएगा। सीखने में सामाजिक सहभागिता महत्वपूर्ण होती है, तो यही आंसर इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। सीखना उद्दीपन और अनुक्रिया के द्वारा होता है, ये आपके एक मनोवैज्ञानिक के द्वारा दिया गया था, जो आपका एस आर थ्योरी है जो कि थॉर्नडाइक के द्वारा दिया गया था, ये आपका इससे संबंधित है, तो ये इसमें नहीं होगा। जिन्होंने भी थॉर्नडाइक की थ्योरी नहीं देखी वो जाकर देख सकते हैं। ज्ञान निर्माण के लिए दंड महत्वपूर्ण है, दंड आपका हमेशा नेगेटिव होता है, तो ये भी इसमें आपका गलत हो जाएगा। इस प्रकार से इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा रचनावादी दृष्टिकोण के बारे में जो सही है वो है सीखने में सामाजिक सहभागिता महत्वपूर्ण है, ये इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा पर्यावरण का भौतिक घटक नहीं है? भौतिक घटक नहीं है ये आपसे पूछा गया है। आर्द्रता, जलवायु, कवक या नदी। Which of the following is not a physical component of the environment? Humidity, climate, fungus या रिवर। तो जो भौतिक घटक नहीं है ये आपको बताना है। तो आर्द्रता आपका भौतिक घटक है, जलवायु भी आपका भौतिक घटक है और नदी भी आपका भौतिक घटक है, लेकिन जो कवक है आपका वो आपका भौतिक घटक नहीं है। तो इस प्रकार से इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कवक। अभी हमने जीवाणु और कवक के बारे में पढ़ा था, वो आपका होता है एक अपघटक, ये आपके अपघटक के अंतर्गत आता है, तो इसीलिए ये आपका भौतिक पर्यावरण घटक नहीं है, ये आपका एक अपघटक के रूप में आता है। इस प्रकार से इसका आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि घटक नहीं है ये हमसे पूछा गया था, तो ऑप्शन नंबर सी इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन आज का हमारा है, आप देख सकते हैं यहाँ, सजीवों में श्वसन से संबंधित अंग है गलफड़े त्वचा वृक्क, गलफड़े त्वचा फेफड़े, त्वचा फेफड़े छोटी आंत, फेफड़े वृक्क और यकृत।
Organs related to respiration in living beings are gills, skin, kidney, gills, skin, lungs, skin, lungs, small intestine या लंग्स, किडनी या री या लीवर। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा, जो सजीवों में श्वसन से संबंधित अंग है वो आपका है गलफड़ा, त्वचा और फेफड़ा। तो इस प्रकार से ऑप्शन नंबर बी इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा, गिल्स, स्किन एंड लंग्स, ये ऑप्शन इसमें बिल्कुल सही हो जाएंगे। तो दोस्तों आज हमने EVS के 30 MCQs को सॉल्व किया जो आपके cgtet 2022 में पूछे गए जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस थे। तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएंगे कि आपके 30 में से कितने क्वेश्चन सही हुए और क्लास आपको कैसी लगी, इसके बारे में भी आप ज़रूर बताएंगे। ऐसे ही हम नेक्स्ट सभी क्लासेस को, जितने भी आपके cgtet में पेपर हुए हैं उन सभी को हम सॉल्व करते हुए चलेंगे। तो जो भी नए हो वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ आप देख रहे हैं आपको बिल्कुल फ्री क्लासेस प्रोवाइड की जा रही हैं। और जिन्होंने भी हमारा telegram channel ज्वाइन नहीं किया वो हमारे टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा आप इसे शेयर कीजिए ताकि सभी को फ्री क्लासेस मिल सकें। मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and take care.